सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ ब्यूटी एंड लाइफ चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस्ट ब्यूटी एंड हेल्थ रिलेटिड वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए आफ को पता है आपकी लाइक का सबसे इंपोर्टिंट असेट क्या है आप और इस एसट याई आपका हेल्दी रहना कितना इंपोर्ट्न है As we all know, health is wealth, जो कि बहुत सही भी है, अगर हम fit रहेंगे, healthy रहेंगे, तो हमारी life को अच्छे से enjoy कर पाएंगे, हमारी life बिल्कुल smooth चलेगी, और अगर हम unhealthy रहेंगे, तो हमारी life को भी हम properly enjoy नहीं कर पाएंगे, और क्या आपको पता है, vitamin D हमारे लिए कितना important होता है, अगर नही तो please इस वीडियो को एंग तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताऊंगे आपको कि vitamin D की deficiency से किन-किन health related problems को face करना पड़ सकता है, और साथ ये भी बताऊंगे, इसकी deficiency को हम कैसे पूरा कर सकते हैं vitamin D को हम sunshine vitamin B कहते है, because जब sun rays हमारे skin पर पड़ती है, तो हमारी body के skin cells हमारी body में vitamin D produce करते हैं, और ये vitamin D हमारी bones तक calcium पहुचाने का काम करता है, जिससे हमारी bones strong होती है जैसा कि हमें पता है कि हमारी bones calcium की बनी होती है, तो अगर हमारी body में vitamin D की कमी है, तो इसके कारण हमारी body में calcium की कमी भी होने रगती है So friends, be aware, कहीं आप vitamin D deficient तो नहीं है, तो चली सबसे पहले देखते हैं कि vitamin D deficiency के symptoms क्या होते हैं Vitamin D की deficiency अगर हमारी body में होती है, तो हमारी bones weak हो जाती है, ओस्टोफोरोसिस भी हो सकता है, means हमारी bones में जल्दी जल्दी fractures होने लगते हैं और उनको recover होने में भी time लगता है Vitamin D की कमी से हमारी immunity भी कम हो जाती है, जिसकी वज़े से हम बहुत जल्दी जल्द विमार होने लगते हैं Vitamin D की कमी से हमारे muscles भी weak होने लगते हैं, because vitamin D हमारी bones के साथ साथ other vitamins को भी activate करता है और अगर दूसरे vitamins activate नहीं रहेंगे तो वो हमारी bones के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं रहेगा और हमारी muscles में भी दर्द रहेगा और इसकी कमी से बच्चों में asthma attack भी हो सकता है, तो बच्चों को धूप में कम से कम 20-30 minutes जरूर खेलना चाहिए vitamin D deficiency के कारण आपकी muscles में भी pain रहता है, especially आपके पैरों में, बहुत pain होने लगता है, especially thighs और calf में जब कभी आप bats उठकर चलेंगे या फिर बहुत time किसी जगह पर बैट कर फिर उठकर चलेंगे, तो आपके heels में बहुत जादा pain होगा इसका मतलब यह है, vitamin D की कमी हो सकती है, vitamin D deficiency के क्या causes होते हैं क्या आपको पता है, इंडिया में 90-95% लोग vitamin D deficient होते हैं और इसका main reason है lack of sun exposure because गर्मियों में हम धूप में नहीं निकलते हैं, पूरे दिन AC में रहते हैं या घर में रहते हैं और winter में हम full sleeves, jacket पहन कर निकलते हैं, जिसके कारण हमें proper sunlight जितनी मिलनी चाहिए उतनी नहीं मिलती है हम घर में और office में पूरे दिन AC में रहते हैं और बाहर नहीं निकलते हैं, जिसके कारण sun exposure minimum रहता है और हमारी body में vitamin D की deficiency होने लगती है हमारी body को till the age of 70, 600 international units per day चाहिए and above 70, 900 international units per day चाहिए और अगर आपकी skin light है, तो 20-30 minute तक sun light का exposure चाहिए होता है पूरे दिन में और अगर आपकी skin dark है, तो 30-40 minute चाहिए पूरे दिन में और friends, हमारी body के minimum 20% part पर sun raise पढ़नी चाहिए like हमारे पूरे हाथ, face और neck, अब देखते हैं, हमें vitamin D other than sun raise कैसे मिल सकता है किन-किन चीजों से मिल सकता है, हमें vitamin D, fish, cod liver oil, mushroom, sunflower seeds, egg white and whole egg इनसे भी हमें vitamin D मिलता है, और अब से आप 45 vitamin D food ले सकते है और example, आप जो oil खाना वराने के लिए यूज करते हैं, उसे लेने से पहले चेक कर लीजे कि वह 45 vitamin D है या नहीं and dairy products like milk, cheese, paneer, इनसे भी हमें vitamin D मिलता है आप vitamin D के supplements भी ले सकते हैं अगर आप morning में जल्दी उठते हैं, तो वो best time होता है sunlight लेने का like 6.30 to 9.00 a.m. बट अगर आप नहीं ले सकते हैं उस time पे, तो 11-2 के बीच में भी आप ले सकते हैं क्योंकि उस वक्त, ultraviolet B rays सबसे अधा vitamin D प्रेडियूस करती हैं So friends, I would suggest you कि आप अपना vitamin D level check कराईए और consult कीजे अपने doctor से before taking any supplements जो doctor आपको prescribe करता है वो ही लीजिए और friends, vitamin D केवल हमारी body को ही नहीं, हमारे mood को ही fresh रखता है vitamin D की कमी से हमारे mood swings होते हैं, हमारा mood off रहता है और जादा घर में रहने की वज़े, जादा sun exposure ना मिलने की वज़े से depression जैसे बिमारियां भी हो जाती है बहुत lethargic feel करते हैं, all time हमें लेटे रहने का मन करता है कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है बहुत tiredness feel होती है तो friends कोशिश कीजिए कि आप धूप में minimum आदा घंटा जरूर निकलें और friends आपको tanning से डरने की भी बिल्कु ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने आपको already एक वीडियो में बताया है कि आप कैसे बहुत easily और effectively अपने sun tan को remove कर सकते हैं वो भी घर में तो friends कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजेगा और वाइटमिन D के बारे में अपने फ्रेंड्स और फैमिली को अवेजरूर कर दीजेगा और अगर आपने मेरे चाल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत हमक्त हैंक्यू अगर नहीं किया है तो प्लीज मेरे चाल को सब्सक्राइब कर लीजे और जो पास में नोटिफिकेशन बेल है उसे भी हिट कर दीजेए जिसो जो मेरा upcoming videos हैं उनके अपडेट्स आपको मिलते रहें तो मिलती हूपने नेक्स्ट वीडियो में तिल देन टेक केर बाई थैंक्स पो वाचिंग